मुंबई के सांता क्रूज इलाके में कल आपसी रंजिश में एक शख्स की हत्या कर दी गई। बताया जा रहा है कि विवाद निर्माणाधीन बिल्डिंग के सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट को लेकर dawood के रिश्तेदार और अब्दुल्ला खान के बीच हुआ था और इस विवाद में dawood के रिश्तेदार ने अब्दुल्ला को मौत के घाट उतार दिया।
मुंबई के सांताक्रूज इलाके में उस वक्त दहशत फैल गई जब कुछ लोगों ने एक शख्स पर धारदार हथियार से हमला किया और उसकी मौत हो गई। यह पूरा मामला मुंबई के बाकोला पुलिस स्टेशन में दर्ज हुआ है। जानकारी के मुताबिक अब्दुल्ला खान नाम का शख्स है जो कि मृतक है, उसे एक सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट मिला था अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग का, लेकिन वह कॉन्ट्रैक्ट एक आमिर शाह नाम के बंदे से कॉन्ट्रैक्ट छीनकर अब्दुल्ला को दिया गया था और यही चीज़ आमिर को नागवार गुजरी और आमिर और उसके रिश्तेदारों ने चाकू से गोद कर अंडर कंस्ट्रक्शन साइट पर ही उसकी हत्या कर दी और उसके बाद फरार हो गए। पूरा मामला सी सी टी वी में कैद हुआ है। जानकारी के मुताबिक जो आरोपी आमिर शाह है वह dawood इब्राहिम की बहन हसीना पारकर का समधी है और जो लोग यहाँ के जो स्थानिक लोग हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि dawood इब्राहिम की रिश्तेदारी की वजह से ही आमिर के हौसले बुलंद थे और उसने उस अब्दुल्ला खान नाम के शख्स की हत्या कर दी। वीडियो जर्नलिस्ट अनिल शिंदे के साथ शैलेंद्र सिंह, News नेशन, मुंबई।